दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साउथ इंडस्ट्री के एक दिग्गज अभिनेता Raghuvaran sir की, जिनको आपने shivaji the boss, meri jung one man army और अंजनेया जैसी कई फिल्मों में खलनायक विलन के तौर पर देखा होगा। इसके अलावा इन्होंने बादशाह, शिवा, अमर कलाम और mudhalvan जैसी फिल्मों में आइकॉनिक रोल्स भी प्ले किए हैं। ये 80 के दशक से एक खलनायक के अच्छे विकल्प रहे हैं। इनकी पर्सनैलिटी, डायलॉग डिलीवरी, आवाज़ और स्पेशली इनकी आंखों में जो खौफ रहा है उसकी वजह से इनकी अदाकारी हमेशा निखर कर सामने आती रही है। साथ ही साथ अगर आप इन्हें सिर्फ एक विलन के तौर पर जानते हैं तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि शुरुआत भले ही इनकी विलन के तौर पर हुई, लेकिन आगे चलकर इनको फिल्मों में हीरो का रोल भी मिलने लगा। बतौर लीड हीरो इनकी बहुत सारी फिल्में चली भी और लीडिंग एक्टर के तौर पर इनको एक्सेप्टेंस भी मिल गया। इसके बावजूद इन्होंने विलन्स के रोल को करना जारी रखा। ये एक अलग सोच के इंसान थे। शायद ही कोई होगा जो हीरो के तौर पर सफल होने के बावजूद विलन और सपोर्टिंग रोल्स करे, मगर ये करते थे और यही इनकी खासियत थी कि इन्होंने कभी खुद को किसी एक इमेज में बंधने नहीं दिया। उस समय हिंदुस्तान टाइम्स ने इनके लिए लिखा था कि the actor had carved a niche for himself with his special style and voice modulation. इनकी आवाज़ में बहुत दम था, इसलिए रजनीकांत सर की कई फिल्मों में इनको विलन के तौर पर कास्ट किया जाता था और कई बार इन्होंने अदाकारी के मामले में थलाइवा तक को टक्कर दिया है। Raghuvaran sir एक वर्सेटाइल एक्टर थे, इसी वजह से इनको तमिल के साथ साथ तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा और यहाँ तक कि हिंदी फिल्मों में काम करने का मौका मिला। इन्होंने लाल बादशाह, रक्षक और शिवा जैसी छः से सात हिंदी फिल्मों में काम किया। कहने को तो ये संख्या बहुत कम थी, लेकिन इतनी ही फिल्मों से इन्होंने हिंदी ऑडियंस के बीच भी अपनी अच्छी खासी पकड़ बना ली। अर्ली 2000 तक ये 200 से अधिक फिल्मों में काम करके साउथ इंडस्ट्रीज के बीच एक रिस्पेक्टफुल पोजीशन बना चुके थे। साउथ के बड़े-बड़े एक्टर्स जैसे कि रजनीकांत, कमल हसन, थलापति विजय और नागार्जुन जैसे एक्टर्स इनके बहुत बड़े फैन थे। एक्टिंग को अगर साइड में भी रख दें तो इनका खुद का एक स्टाइल था। नब्बे के दशक के ये डैशिंग विलन कम हीरो थे। लंबे बाल, चश्मा, ऊंची कद काठी, कभी-कभी तो ये हीरो से भी ज़्यादा स्मार्ट दिखते। हालांकि आज ये हमारे बीच नहीं हैं। दरअसल सफलता पाने के साथ ही साथ ये अल्कोहलिक भी होते चले गए। शराब की इसी लत की वजह से इनके ऑर्गन फेल हो गए और 2008 में इनकी डेथ भी हो गई। थलापति विजय, थला अजीत कुमार, विजयकांत, शरद कुमार और रजनीकांत जैसे दिग्गज एक्टर्स ने इनको भावभीनी श्रद्धांजलि दी। साल 2018 में खुद रजनीकांत सर ने इनकी डेथ के 10 सालों के बाद Raghuvaran the musical journey नाम का एल्बम लॉन्च किया। Raghuvaran बचपन से ही म्यूजिक को लेकर काफ़ी पैशनेट रहते थे। ये स्कूल डेज से ही गिटार और पियानो को काफ़ी अच्छी तरीके से बजा लिया करते थे। आगे चलकर खुद इलियाराजा सर ने इनको म्यूजिक में ट्रेन किया और ये इलियाराजा सर की म्यूजिक क्रू का हिस्सा भी रहे। उस समय क्रू मेंबर के तौर पर इनको दो सौ रुपये की तनख्वाह दी जाती थी। खैर, वापस आते हैं इनके एल्बम पर। दोस्तों, इस एल्बम को Raghuvaran sir की वाइफ और रजनीकांत सर ने मिलकर लॉन्च किया। ये फैंस के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं था। इत्तेफाक से Raghuvaran sir ने अपना जो आखिरी मूवी इवेंट अटेंड किया था वो भी रजनीकांत सर की मूवी shivaji the boss का सिल्वर जुबली फंक्शन था। रजनीकांत और Raghuvaran sir एक बहुत अच्छा बॉन्ड शेयर करते थे। दोस्तों, Raghuvaran sir की एक खासियत थी, पर्दे पर वे भले ही विलन के तौर पर नजर आए, लेकिन इन्होंने कभी भी कोई ऐसा रोल या फिर डायलॉग एक्सेप्ट नहीं किया जिससे हिंदू धर्म या किसी भी कम्युनिटी को ठेस पहुंचे। असल जिंदगी में Raghuvaran sir साईं बाबा के बहुत बड़े भक्त थे। एक बार इन्हें एक विलन के तौर पर बाबा का रोल निभाने का मौका मिला। इस रोल के लिए इनको काफ़ी मोटी फीस दी जा रही थी। इसके बावजूद इन्होंने इस रोल को करने से साफ तौर पर मना कर दिया। आपने नायक फिल्म तो देखी होगी, उसमें जो अमरीश पुरी का रोल था वो एक्चुअल में फिल्म के तमिल वर्जन में Raghuvaran sir ने ही प्ले किया था। इतना ही नहीं, विक्रम सर की कांता स्वामी फिल्म के मेन विलन Raghuvaran sir ही थे, लेकिन इनकी डेथ के बाद इनको आशीष विद्यार्थी से रिप्लेस कर दिया गया। खैर, इनका जन्म 11 दिसंबर साल उन्नीस सौ अट्ठावन को कोलेगोड़े केरल में हुआ। इनके पिता का नाम था एन आर वेलानुथम नायर और इनकी मां का नाम था कस्तूरी। इनके पिता का होटल्स का बिजनेस था। इसी के चलते इनकी पूरी फैमिली कोयम्बटूर तमिलनाडु शिफ्ट हो गई। इनकी primary schooling Saint Anna matric higher secondary school Coimbatore से पूरी हुई। इसके बाद ये कोयम्बटूर के ही गवर्नमेंट आर्ट कॉलेज से हिस्ट्री को लेकर अपना ग्रेजुएशन करने लगे, लेकिन एक्टिंग के चक्कर में इन्होंने अपना ग्रेजुएशन बीच में ही छोड़ दिया। ये कन्नड़ा और तेलुगु की कई फिल्मों में छोटे मोटे रोल्स में नजर आए। इन्हें समझ आ गया था कि इन्हें इसी फील्ड में ही जाना है। इस फील्ड में सरवाइव करने के लिए इन्होंने अच्छे से ट्रेनिंग ली। साल उन्नीस सौ नवासी से तिरासी तक Raghuvaran लगातार ड्रामा ग्रुप का हिस्सा रहे। इनके ड्रामा ग्रुप का नाम था चेन्नई किंग्स और यहाँ पर एक्टर नसर भी इनके वन ऑफ the member थे। इन्होंने M G R government films and television training institute से एक्टिंग का डिप्लोमा लिया। Raghuvaran sir ने कई प्रोडक्शन हाउसेस में लगातार चक्कर लगाए और किसी ने भी इनको रोल नहीं दिया। ये कुछ एकाध फिल्मों में छोटे मोटे रोल्स में भी नजर आए जिसमें इनको क्रेडिट तक नहीं दिया गया। इनको पहली बार जिस फिल्म में क्रेडिट दिया गया था वो थी मलयालम फिल्म कक्का। इस फिल्म में ये एंटी हीरो रोल में थे। बड़ी मशक्कत के बाद साल उन्नीस सौ बयासी में इजवंतु मनिथन फिल्म में Raghuvaran sir को पहली बार लीड हीरो का रोल प्ले करने का मौका मिला। ये एक ऑफ बीट फिल्म थी। फिल्म को क्रिटिकली तो खूब सराहा गया, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सर्वाइव नहीं कर सकी। इसके बाद ये दो चार फिल्मों में लीड और सपोर्टिंग रोल्स में नजर आए, लेकिन इसमें से Raghuvaran sir को किसी भी फिल्म के लिए पहचान नहीं मिली। फाइनली साल उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म सिल्क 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 में Raghuvaran sir विलन के तौर पर नजर आए और यहीं से Raghuvaran sir को पहचान मिली और यही इनकी ब्रेक थ्रू फिल्म मानी गई। इसके बाद Raghuvaran sir को कई फिल्मों के ऑफर मिलने लगे, जहां मेजोरिटी में इन्हें विलन्स के रोल में कास्ट किया गया। इन्होंने कुत्रा वालिगल, मिस्टर भरत और उर्वा कलम जैसी फिल्मों में लीड विलन के तौर पर काम किया। इनकी एक्टिंग एबिलिटीज के चलते अब इनको सपोर्टिंग और लीड रोल्स भी मिलने लगे। दोस्तों, 80 के दशक के बीच में ये माइकल राज, मेघम और कूटू पुजक्कल जैसी फिल्मों में लीड हीरो के तौर पर नजर आए और इन फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई भी करी। यहीं से Raghuvaran sir एक अच्छे हीरो और विलन के तौर पर फेमस हो चुके थे। दोस्तों, कली येगम फिल्म में लॉयर के रोल में और थैमल आनई फिल्म में इनको पुलिस ऑफिसर के रोल में खूब पसंद किया गया। प्रभु और अर्जुन सरजा जैसे एक्टर्स के बीच इन्होंने खूब सुर्खियां बटोरी। हर रोल के साथ Raghuvaran sir फिल्म का स्तर बढ़ा देते।
देखते ही देखते Raghuvaran तमिल इंडस्ट्री के एक अच्छे एक्टर बन चुके थे, जो सिर्फ पर्दे पर एक लीड हीरो ही नहीं बल्कि एक वर्सेटाइल एक्टर बनकर उभरे, जो कुछ भी कर लेने में सक्षम थे, बस रोल अच्छा होना चाहिए। इसी तरह इन्होंने व्यूहम, कवचम और अंजलि जैसी पचासों फिल्मों में काम किया। साल उन्नीस सौ नवासी की शिवा फिल्म में इन्होंने नागार्जुन के अपोजिट भवानी जैसा कल्ट रोल प्ले किया। इन्होंने अपनी अदाकारी से सभी का दिल जीत लिया। अब इनकी पहचान बॉलीवुड तक भी पहुंच चुकी थी। साल उन्नीस सौ नब्बे में इन्होंने इज्जतदार फिल्म से बॉलीवुड में भी अपना डेब्यू किया। इसके बाद इन्होंने शिवा, ग्रहण, रक्षक और लाल बादशाह जैसी कई बॉलीवुड की फिल्मों में काम किया। Raghuvaran हर फिल्म में अपनी यूनिक स्टाइल के जरिए बड़े-बड़े एक्टर्स को मात देकर वाहवाही बटोर ले जाते, जहां इनकी आवाज का भरपूर योगदान रहा। ये हर फिल्म में अपनी आवाज में जरूरी मॉड्यूलेशन करते और किसी भी तरह के रोल में खुद को फिट करा ले जाते। इनकी डायलॉग डिलीवरी में वो पकड़ती, जिस वजह से इनकी अलग ही पहचान बनती गई। साउथ से लेकर नॉर्थ तक इनकी पहचान बढ़ने लगी। अब तक ये रजनीकांत सर के साथ कई फिल्मों में काम कर चुके थे। पर्दे पर लोग इन्हें हीरो से ज्यादा खलनायक के तौर पर देखना पसंद करते। खासकर रजनीकांत और Raghuvaran sir की जोड़ी को पर्दे पर देखने के लिए एक अलग ही एक्साइटमेंट रहती। इन्हें रजनीकांत सर की मूवी बादशाह में भी मेन विलन के तौर पर कास्ट किया गया। ये इस फिल्म में दमदार रोल में थे और इन्होंने अपने रोल को पूरी तरह से जस्टिफाई किया और फिल्म के स्तर को भी ऊंचा उठा दिया। ये फिल्म ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही और इन्हें ढेरों अवार्ड्स मिले। ये उस समय एक ऐसे एक्टर के तौर पर उभरे जो पर्दे पर विलन और हीरो का रोल करने के लिए बराबर ही और मोटी फीस चार्ज करते। उस समय अगर रजनीकांत सर के अपोजिट कोई खतरनाक विलन खड़ा हो सकता था तो वो Raghuvaran sir ही थे। आगे चलकर इन्होंने मुत्थु फिल्म में भी रजनीकांत सर के साथ काम किया। यहाँ पर भी इन्होंने विलन का रोल ही प्ले किया। इसके बाद Raghuvaran sir ने रजनीकांत सर की मूवी अरुणाचलम, थलापति विजय की मूवी सेल्वा, नागार्जुन की मूवी रच्चागन और प्रभु देवा की मूवी कडालन जैसी फिल्मों में निगेटिव रोल्स प्ले किए। इसके अलावा इन्होंने थलापति विजय की मूवी नेरक्कू नेर, अजीत कुमार की मूवी अमरा कलाम और विक्रम की उल्लासम जैसी दर्जनों फिल्मों में सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर भी काम किया। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में एस शंकर के डायरेक्शन में बनी फिल्म mudhalvan में इन्होंने चीफ मिनिस्टर अरंगानाथन का रोल प्ले किया। फिल्म ब्लॉकबस्टर रही और Raghuvaran sir को बेस्ट एक्टर का तमिलनाडु स्टेट अवार्ड मिला। अर्ली 2000 के बाद से इन्होंने मेजॉरिटी में पॉजिटिव और सपोर्टिंग रोल्स करने शुरू कर दिए। इन्होंने नंदमुरी बालाकृष्णा की सीमा सिम्हम, विजयकांत की वलारासु और रन जैसी पचासों फिल्मों में सीधे साधे कैरेक्टर प्ले किए। हमारी ऑडियंस इन्हें मास फिल्म की वजह से भी जानती है। मास इनकी कुछ आखिरी फिल्मों में से एक है जहां पर इन्होंने निगेटिव रोल प्ले किया। आगे चलकर इन्होंने shivaji the boss, Marudhamalai, Deepavali और थिरुमलाई जैसी फिल्मों में काम किया। अंततः साल 2008 में ऑर्गन फेलियर के चलते इस महान एक्टर की डेथ हो गई। हम बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो इनकी शादी साल उन्नीस सौ छियानवे में रोहिणी जी से हुई थी।
यही इनकी पहली फिल्म की हीरोइन थी। इस शादी से इनको एक बेटा है जिसका नाम है ऋषि वरन। हालांकि आगे चल के सन 2004 में इनका डाइवोर्स भी हो चुका है। तो दोस्तों ये रहा Raghuvaran sir पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको Raghuvaran जी कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।